Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. में यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आधार कार्ड आप सभी जानते हैं, आधार कार्ड को किसी तरीके की इंट्रोडक्शन की ज़रूरत तो है नहीं। तो Aadhaar card unique identification authority of India, government of India, इनकी तरफ से work from home job opportunities हैं। आधार कार्ड में आधार कार्ड बनाने का ही काम होता है, तो वो आप घर बैठे भी काम कर सकते हैं या फिर ऑफिस में जाकर अगर काम करना चाहेंगे तो वो भी कर सकते हैं। दोनों में सैलरी का डिफरेंस रहेगा। अगर घर बैठे काम करेंगे तो सैलरी अलग मिलेगी और अगर जाकर ऑफिस में काम करेंगे तो अलग होगा पेमेंट। लेकिन घर पर से भी काम कर सकते हैं, exam होगा नहीं इसमें, इंटरव्यू होगी नहीं। घर बैठे काम करने का अच्छा मौका है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है। तो चलिए, अगर आपको काम मिलेगा तो मतलब पेमेंट होगी properly, because government of India unique identification authority of India organisation की तरफ से ये रिलीज़ की गई है, इंटर्नशिप है इसमें। चलिए देख लेते हैं बाकी डिटेल्स। अब आप देखेंगे कि सभी तरीके के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप अंडर ग्रेजुएट हैं, यहाँ पर ध्यान देंगे, अगर आप अंडर ग्रेजुएट कैंडिडेट हैं, मतलब आप ग्रेजुएशन कर रहे हैं, ट्वेल्थ के पास जस्ट एडमिशन भी लिया है आपने ग्रेजुएशन में, फर्स्ट ईयर में है, फर्स्ट सेमेस्टर में, सेकेंड ईयर में, थर्ड ईयर में, कभी भी आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप पोस्ट ग्रेजुएट हैं, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हैं या हो चुका है, तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। एमबीए वाले कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, बीई बीटेक कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, एमई एमटेक कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं। इकोनॉमिक्स एंड लॉ वाले ब्रांच से अगर आप बिलोंग करते हैं वो भी अप्लाई कर सकते हैं, पर उनके लिए फ़िलहाल नहीं है अभी। पीएचडी है तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं। आप फ़र्क क्या देखेंगे कि फ़र्क है सैलरी में। ये प्रेमाइसेस है, ये रिमोट। इसका मतलब है कि अगर आप ऑफिस में जाके काम करेंगे तो बी बीटेक कैंडिडेट को थर्टी थाउजेंड रुपीज़ मिलेंगे पर मंथ, और अगर आप घर बैठे काम करना चाहेंगे, बी बीटेक है लेकिन आप कुछ और पढ़ाई करना चाहते हैं या कुछ और कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, आप थोड़ा सा अर्न करना चाहते हैं पॉकेट मनी, तो घर बैठे पंद्रह हज़ार रुपये मिलेंगे। M E M tech candidate है, ऑफिस जाके काम करेंगे तो चालीस हज़ार पर मंथ मिलेंगे, और अगर घर बैठे काम करना चाहेंगे तो बीस हज़ार। एम बी ए कैंडिडेट के लिए अभी नहीं है एन ए। चलिए प्रोफेशनल, अब इसमें एम बी ए प्रोफेशनल के लिए है चालीस हज़ार और बीस हज़ार, ऐसा टेक्निकल के लिए नहीं, प्रोफेशनल के लिए। तो चालीस हज़ार एम बी ए कैंडिडेट को अगर ऑफिस जाएंगे तो, और अगर नहीं जाएंगे घर बैठे काम करेंगे तो बीस हज़ार। इसी तरह अगर पीएचडी है आपका पचास हज़ार रुपये घर बैठे आपको अगर काम करना है तो पच्चीस हज़ार, twenty five thousand per month, और अगर ऑफिस जाके काम करेंगे तो फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ। वैसे ही अगर आप ग्रेजुएशन कर, कर रहे हैं या कर चुके हैं, मतलब ट्वेल्थ एटलीस्ट आपने पास कर लिया और ग्रेजुएशन में एडमिशन ले लिया, ऑफिस जाके काम करेंगे ट्वेंटी थाउजेंड पर मंथ, घर बैठे काम करेंगे टेन। ये रिमोट का मतलब वही है कि घर बैठे। पोस्ट ग्रेजुएट मास्टर डिग्री कर रहे हैं या कर चुके हैं तो थर्टी थाउजेंड अगर ऑफिस जाएंगे तो, और अगर ऑफिस नहीं जाएंगे तो फिफ्टीन थाउजेंड। तो यहाँ तक आप समझ गए होंगे। अभी ये जो है इसकी एप्लीकेशन की प्रोसेस सिंपल है, ये स्टाइपेंड है और ये इंटर्नशिप है जो कि 2022 में इन्होंने रेगुलेशन निकाला है। मतलब ये रूल्स जो है इनके, ये 2022 में निकाले, जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट है वो सालों भर अप्लाई करते रह सकते हैं, जब उनको रिक्वायरमेंट होगी तो वो उसमें बुला लेंगे। अब इसमें देखें यहाँ पर वेबसाइट पर एक बार चलते हैं। Unique Identification Authority of India, Government of India. अब उसमें क्या काम रहता है, कुछ टेक्निकल काम है जैसे कि कुछ चेंजेस करने हैं वगैरह, तो वो कोई टेक्निकल जिसको नॉलेज है B B Tech M E M Tech वो करेंगे। और कुछ रिमोट से काम करेंगे कि मतलब नए जो आधार कार्ड बनते हैं वो काम रहेगा। कुछ लीगल इश्यूज आ गए उसमें तो वो कुछ तो इश्यूज आते रहते हैं ना कि चोरी हो गई या कुछ किसी ने मिसयूज़ कर लिया, तो वैसे अलग अलग केसेस रहते हैं ना, तो उस टाइप से वो काम अलॉट करेंगे। काम अलग अलग रहेगा, वो तो आपको भी पता है कि एक आधार कार्ड बन रहा है तो उसके अलग अलग स्टेप्स रहते हैं, अलग अलग प्रोसेस रहता है, उसमें भी कई सारी चीज़ें होती है। तो वो डिपेंड करेगा क्वालिफिकेशन, काम अलग अलग जहाँ पर रिक्वायरमेंट होगी उस हिसाब का काम असाइन होगा। तो जो सबसे बेसिक काम तो ये है कि डेटा एंटर करना है और बना मतलब उन उसको जो भी इंफॉर्मेशन आपको मिलती है, सामने वाला जो भी देता है, फोटोकॉपीज़ वगैरह लेके उसको डेटा को ऑनलाइन ट्रांसफ़र करना है। ये सबसे बेसिक काम हुआ। उसके बाद उसमें कई सारे काम होते हैं। तो about U I D A I में आप आएंगे तो वर्क विद आप देखेंगे यहाँ पे work with U I D A I है। वर्क विद में सबसे नीचे नीचे internship in U I D A I. Internship में मतलब छः महीने से बारह महीने का रहेगा, फिर भी जिनको काम मिलता है ठीक है। अब यंग प्रोफेशनल भी इस पर भी ध्यान दूंगी, अगर इसमें कुछ काम लायक है तो। तो internship in U I D A I पे एक बार क्लिक कर लेते हैं। स्लो है थोड़ा लेकिन वो ओपन हो रहा है, तब तक इससे जो एडवर्टीजमेंट है उससे चेक कर लेते हैं। तो जब आप इसमें internship in U I D A I section में एंटर करते हैं तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा for internship in U I D I click here, internship policy. अब पॉलिसी में 2022 लिखा है, मतलब ये पॉलिसी बनी है, जब रेगुलेशन बना है वो 2022 में कि ऐसे ऐसे पेमेंट होगा, ये अप्लाई कर सकते हैं, ऐसे अप्लाई कर सकते हैं, ये सारी चीज़ें पॉलिसी बनी है 2022 में। But but it is ongoing process. हमेशा आधार कार्ड में चेंज करना, एडिट करना, करेक्शन करना, नया बनाना, ये काम चलता रहता है। उसमें कुछ फेक हो गया, फॉर्जरी हो गई, ये सब काम चलता रहता है। तो इसके लिए जब उनको रिक्वायरमेंट होगी, जहाँ रिक्वायरमेंट होगी वो हायर करते रहते हैं। तो सालों भर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जिनको अप्लाई करना, इसे और पीडीएफ से और भी चीज़ें कवर कर लेंगे। बेसिकली अभी आपको मैंने इसमें एज का कुछ कंडीशन नहीं है, फिर भी एक बार देख लेते हैं पीडीएफ। अब जो इंटरेस्टेड कैंडिडेट होंगे इनको इंटर्नशिप यहाँ पर जो भी ईमेल आईडी दी हुई है इसको प्रॉपरली आपको नोट डाउन करना है और इस पर आपको बायोडेटा अपना पीडीएफ में कन्वर्ट करके सिंगल पीडीएफ में भेज देना है, जिसमें आप अपना परसेंटेज, अपना phone number, mobile number, WhatsApp अगर है तो व्हाट्सअप नंबर, या फिर email ID, valid email ID, latest photograph अपना स्कैन करके, ये सारी चीज़ें करके सिंगल पीडीएफ में कन्वर्ट करके आप इस ईमेल आईडी पर भेज देंगे।
और जब आप ईमेल पर शेयर करेंगे तो जिसको सब्जेक्ट लाइन है उसमें आप लिखेंगे कि application for the internship in U I D A I. तो हो गया। ऑल ओवर इंडिया कहीं पर भी आप घर बैठे काम कर सकते हैं। अब क्लिक here PDF में करेंगे, आपको और इन्फॉर्मेशन लेनी है तो आप और इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। पर्पस, पर्पस तो पता ही है कि काफ़ी काम होता है उसमें अलग अलग टाइप का, तो उसके हिसाब से ऑब्जेक्टिव पर्पस ये तो पता ही है अपने आप को। एलिजिबिलिटी में इन्होंने क्या लिखा है कि जो बी बी टेक कैंडिडेट है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, ग्रेजुएशन कर रहे हैं तो वो भी कर सकते हैं, फर्स्ट ईयर में है, सेकेंड सेमेस्टर में है, सिक्सटी परसेंट या अबव मार्क्स होना चाहिए अगर। फिर पीजी वाले भी कर सकते हैं, सिक्सटी परसेंट या अबव मार्क्स है तो। पीरियड जो रहेगा, जितने दिनों के लिए काम असाइन होगा वो छः वीक से लेके बारह महीने तक, एक साल तक का काम रह सकता है। और इसमें सैलरी मैंने आपको दिखाया, प्लेस जो है ऑल ओवर इंडिया, ये अगर आप ऑफिस जाके काम करना चाहेंगे तो बेंगलुरु में या फिर रीजनल ऑफिसेज जो भी हैं यू आई डी ए आई के ऑल ओवर इंडिया, जहाँ जहाँ पे रीजनल ऑफिसेज हैं वहाँ जाके आप काम करना चाहते हैं तो ठीक है, नहीं तो फिर और assign from a remote location under the guidance, आपको किसी के गाइडेंस में काम करना होगा प्रोजेक्ट सुपरवाइजर के, लेकिन आप रिमोट लोकेशन मतलब आप अपनी जगह से बैठ के, घर पे बैठ के काम कर सकते हैं। अब इंटर्नशिप है, ये जॉब नहीं है, ये आपको कोई जॉब की गारंटी नहीं दे रहे हैं कि ठीक है अब आपने यहाँ पर ज्वाइन कर लिया तो अब आप छः साल काम करेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। Already shortlisted for interview on own merit through written exam process of campus hiring, तो इसमें जो कैंपस से हायर हुए हैं उनके लिए अलग है, अदरवाइज जो है, अदरवाइज जो कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट होंगे उनको इनवाइट करेंगे वो बाकी प्रोसेस के लिए। तो आप एप्लीकेशन करना चाहते हैं तो आपको ईमेल आईडी से सिंपल अप्लाई कर देना है। हाउ टू अप्लाई में भी लिखा हुआ है और इसको पढ़ लेना है ठीक से अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो क्या क्या चीज़ें बताई गई हैं। The selected candidate may be asked by regional office or division to submit the soft copy of their NOC from the head of department or principal by giving sufficient time before in issuance of the offer letter. तो कुछ भी नहीं है इसमें, प्रोसेस ज़्यादा नहीं है। अगर उनको रिक्वायरमेंट है, अर्जेंट रिक्वायरमेंट है, वो बुलाते हैं तो फिर वो प्रोसेस आपको बताएंगे। Selection of interns will be made based on recommendation of selection committee constituted. तो बस selection of interns personal और वर्चुअल इंटरव्यू may be conducted, may be conducted. मैंने आपको बताया ना कि इसमें exam इंटरव्यू का स्ट्रेस नहीं है, उनको कमेटी अगर सेलेक्ट कर लेती है कि हाँ ये बायोडेटा में ठीक है, इतना क्वालिफिकेशन है, ऐसा है वगैरह, तो वो ऐसे डायरेक्ट आपको बुला सकते हैं, इंटरव्यू नहीं भी ले सकते हैं, exam तो नहीं लेंगे। नंबर ऑफ इंटर्न यहाँ पे अभी उन्होंने लिख के रखा है, ये तो चेंज होते रहता है। रीजनल ऑफिसेज में रिक्वायरमेंट बता रहे हैं और ये सब।
तो बेसिकली जो मेन चीज़ है वो मैंने आपको बता दी, ईमेल करने का तरीका भी बता, ईमेल पर भेजना ये भी आपको बता दिया। और ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। इसमें आपको कुछ नहीं करना, इस पर क्लिक करना है। अबाउट UIDAI में जाना है, मोबाइल में कैसा दिखेगा वो अलग बात है। Work with UIDAI में आप जाएंगे, इसमें और भी ऑप्शंस हैं, लेकिन ये work from home था, रिमोट था, इसलिए मैंने इसे अलग से बनाया। इसमें कुछ यंग प्रोफेशनल का भी है। अभी ओपन नहीं हो रहा है, कभी-कभी ये काम नहीं करता है ठीक से। तो उसमें work from about UIDAI में क्लिक करेंगे, वर्क विद UIDAI में इंटर्न वाले पे क्लिक करके ईमेल आईडी आपको ले लेना है। वैसे मैंने अगर ये ओपन नहीं हो फाइनली तो आपको मैंने मेल आईडी वीडियो में ही शो कर दी है, वो मेल आईडी आप नोट डाउन करके एप्लीकेशन कर सकते हैं।